बुद्मज़निंग बच्चो आपका ऑनलाइन क्लास में कुना सभय करता है बच्चो अज हमको 28 की वेवसाे अथ्यन BHSC नया सब्जेक्त है वह जो निर्दायित किया गया है उसके बारे में हम आपको जो तरी उसका सैलयबस है उसके बारे में में आपको बच्चों पताने जा रहें किस के अंदरगात हम क्या-क्या अध्यन करेंगे तो उसकी विश्य सूची पर हम प्रकास डाने बच्चों सबसे पहले पहला चैप्टर पढ़ेंगे प्रबंद की प्रकर्ति एवं मैत चैप्टर टू पढ़ेंगे प्रबंद की सिद्धान चैप्टर थ्री में पढ़ेंगे वैबसाइक प्रियावरान चैप्टर फोर में पढ़ेंगे नियोजान चैप्टर फाइव में पढ़ेंगे संगठान च इसी करम में बच्चु भागदों में भी चैप्टर नंबर 9 व्यवसाइक वित्थ, चैप्टर नंबर 10 वित्य बाजार, चैप्टर नंबर 11 विपन्नन और अंतीम है चैप्टर उपभोगता सनरक्षन तो बच्चो इसके बारे में हम अध्यन करेंगे अब दुबारे से हम उसके बारे में आपको पहले सबसे पहले बताना चाहेंगे कि व्यवसाइक अध्यन विषय जो है वो है क्या उसके में हम क्या अध्यन करेंगे तो बच्चो एक ऐसा सैक्षिक विषय है व्यवसाइक अध्यन जिसके अंतरगत हम लेखांकन, वित्व, विपन्नन, संग्धनातमक, अध्यन एवं अर्थ सास्त्र के मूल तत्मों का बच्चो सम्मिस्रण जो होता है उसका हम अध्यान इस विसे के अंतरगत बच्चो करते हैं अब हम इसमें जो हमारी चैप्टर है बच्चो कुल मिलाकर हमारी चैप्टर जो इसके अंतरगत आए हैं भारा चैप्टर हैं तो बारह में से फ़र्ष्ट रम के लिए बच्चों हम चार चैप्टर हमारे त्रह मासिक प्रिच्छा में निधारित किये गए हैं तो प्रियास यह करेंगे हम की ओनलाइन कि आधिक साधिक कोर्स संपन हो यदि कम्प्लीट आपकी चार चैप्टर नहीं हो पाते हैं तो ओफ-लाइन क्लास में आपका पूर्स पूरा किया जाएगा ठीक है अब हम इसमें क्या क्या अध्यन करेंगे बच्चो चैप्टर नमबर वन में चैप्टर वन में पढ़ेंगे प्रबंद की प्रकरती एव मैत जो हमारा पहला चैप्टर है उसमें पढ़ेंगे हम उद्देश्य मैत प्रबंद प्रकरती और प्रबंद के कारिया आधी आधी इसका हम इसमें बच्चो अध्यन करते हैं चैप्टर नमबर वन में चैप्टर टू में अध्यन करेंगे हम प्रबंद की सिद्धान्त के लाओन चैप्टर कर दिखव अर्थ प्रयावरन किया होता है उसका आर्थ जानेंगे व्यावरन का इसके रहा बच्चों चैप्टर फोर्ड जो नियोजन है उसके बारे में अध्यन करेंगे नियोजन का अर्थ नियोजन का क्या मेहत होता है नियोजन की क्या क्या विसिष्टाएं हैं नियोजन की कौन-कौन से प्रक्रिया हैं और नियोजन के कौन-कौन से प्रकार होते हैं ब ले लें किताबें ले लें साती साथ एक रेजिस्टर भी ले लें जिससे आपको जो कारिय भीज़े जाएगा आप उसको समय पर पूर्ण करते रहें ऐसी मैं आप से आसा करते हुए धन्यवाद